Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
Radio Khanchi 90.4 FM, हम सब का रेडियो। मैं doctor Kiran Tiwari, assistant professor Hindi, Ranchi women's college, Ranchi. स्नातकोत्तर द्वितीय वर्ष के विद्यार्थियों के साथ पहले भी आलोचना और उसके प्रकार पर चर्चा करती आई हूँ। इनके पाठ्यक्रम में शामिल आलोचना और उसके प्रकार की अगली कड़ी के रूप में आज ऐतिहासिक आलोचना पर मैं चर्चा करूँगी। ऐतिहासिक आलोचना पद्धति वह पद्धति है जिसमें किसी कृति का मूल्यांकन उसकी ऐतिहासिकता के आधार पर किया जाता है। इस आलोचना पद्धति में समकालीन या पूर्ववर्ती इतिहास का आश्रय लिया जाता है। साहित्य जहाँ व्यक्ति की अभिव्यक्ति है, वहाँ वह अपने युग से भी प्रभावित तथा स्पंदित होता है। व्यक्ति स्वयं युग निरपेक्ष नहीं होता, वह अपने जातीय संस्कारों, परिवेश एवं युग चेतना से प्रभाव ग्रहण करता है। यानी साहित्यकार की रचना अपने युग से प्रभावित होती है। साहित्य और युग के इन्हीं संबंधों का निर्देश ऐतिहासिक आलोचना करती है। कहने का तात्पर्य यह कि ऐतिहासिक आलोचना समीक्षा की वह पद्धति है जिसमें कोई आलोचक तत्कालीन परिस्थितियों का विश्लेषण कर उसकी पृष्ठभूमि में किसी रचनाकार की कृतियों की समीक्षा करता है। साहित्य और युग के इन्हीं संबंधों का निर्देश ऐतिहासिक आलोचना करती है। किसी साहित्य का ऐतिहासिक अध्ययन जाति विशेष की विचारधारा अर्थात उसके जीवन दर्शन का वर्णन है। इतिहास जहाँ जाति के जीवन के बाह्य रूपों पर प्रकाश डालता है, वहीं साहित्य उसकी आत्मा से साक्षात्कार कराता है। यहाँ जातीयता का अर्थ तो आप सब समझ ही रहे होंगे। जाति से तात्पर्य मानव समूह के आदर्शों, गुणों, मान्यताओं व विचारधाराओं से है। समालोचना साहित्य को सबसे महत्वपूर्ण देन आचार्य रामचंद्र शुक्ल की है, जिन्होंने अपने व्यापक और गंभीर अध्ययन, काव्य गुणों को पहचानने की अद्भुत क्षमता और विश्लेषण कौशल के द्वारा ऐतिहासिक समालोचना को उत्कर्ष प्रदान किया। उन्होंने अपने विवेचन के लिए हिंदी के तीन बड़े कवियों, गोस्वामी तुलसीदास, सूरदास और जायसी को चुना। तुलसीदास उनके प्रिय कवि थे, अतः सर्वप्रथम उन्होंने 1923 में तुलसी ग्रंथावली का संपादन किया और उसकी भूमिका में रामचरितमानस तथा तुलसी के अन्य ग्रंथों के काव्य सौंदर्य का विस्तार पूर्वक उद्घाटन किया। तुलसीदास यूँ तो समस्त भारत में महान भक्त और कवि के रूप में विख्यात थे, पर उनके काव्य गुणों का सम्यक विवेचन व उद्घाटन शुक्ल जी के पूर्व किसी आलोचक के द्वारा नहीं हुआ था। उनकी यही भूमिका बाद में, यानी 1933 में, गोस्वामी तुलसीदास शीर्षक से स्वतंत्र ग्रंथ के रूप में प्रकाशित हुई। इसी तरह उन्होंने 1925 में जायसी ग्रंथावली और 1926 में भ्रमर गीत सार का संपादन कर इनकी लंबी भूमिकाओं में जायसी और सूरदास की काव्योपलब्धियों का सूक्ष्म विवेचन किया। उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हिंदी साहित्य का इतिहास उनके गंभीर अध्ययन और विश्लेषण सामर्थ्य का अन्यतम प्रमाण है। आचार्य शुक्ल की समालोचना का आधार एक ओर यदि लोकवाद था तो दूसरी ओर वाल्मीकि, भवभूति, कालिदास, तुलसीदास, सूरदास, जायसी, भारतेंदु आदि द्वारा विकसित जातीय साहित्य था, जिसे उन्होंने युगीन साहित्य के परिप्रेक्ष्य में समझा और समझाया भी। साहित्य इतिहास और समीक्षा की बृहत्तर अनुसंधान परक ऐतिहासिक और सांस्कृतिक पृष्ठभूमि को आधार बनाकर आलोचना के क्षेत्र में कार्य करने वाले समीक्षकों में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी का शीर्षस्थ स्थान है। द्विवेदी जी की समीक्षा शैली ऐतिहासिक तथा स्वच्छंदतावादी है, जो क्रमशः समाजवादी मूल्यों तथा मानवतावादी मूल्यों से पुष्ट होती गई है। आचार्य द्विवेदी ने अपने हिंदी साहित्य की भूमिका, हिंदी साहित्य का आदिकाल, हिंदी साहित्य उद्भव और विकास आदि ग्रंथों द्वारा हिंदी साहित्य के इतिहास पर नया आलोक, नया प्रकाश डालते हुए अनेक नवीन स्थापनाएँ रखी। विशेषतः संत साहित्य और वैष्णव भक्ति आंदोलन के संबंध में उन्होंने अनेक नए तथ्यों का उद्घाटन किया। द्विवेदी जी ने हिंदी साहित्य के इतिहास को भारतीय चिंतन का स्वाभाविक विकास घोषित करते हुए हिंदी साहित्य की भूमिका में उन विद्वानों के मतों से असहमति प्रकट की, जो कि हिंदी साहित्य को एक हत दर्प पराजित जाति की संपत्ति और एक निरंतर पतनशील जाति की चिंताओं का मूर्त प्रतीक मानते हैं। द्विवेदी जी ने अपना स्पष्ट मत व्यक्त करते हुए लिखा, अगर इस्लाम नहीं आया होता तो भी इस साहित्य का रूप बारह आना वैसा ही होता जैसा आज है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा और डॉक्टर भागीरथ प्रसाद मिश्र भी ऐतिहासिक आलोचनों, आलोचकों की श्रेणी में आते हैं। डॉक्टर रामकुमार वर्मा ने हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास में आदिकाल एवं भक्ति काल का विवेचन अत्यंत विस्तार से किया है तथा अनेक कवियों का मूल्यांकन साहित्यिक शैली में प्रस्तुत किया है। डॉक्टर भगीरथ प्रसाद मिश्र ने हिंदी काव्य शास्त्र का इतिहास एवं हिंदी साहित्य उद्भव और विकास के द्वारा हिंदी के इतिहास को स्पष्ट किया है। इनके अतिरिक्त डॉक्टर श्री कृष्ण लाल एवं डॉक्टर केसरी नारायण शुक्ल ने भी आधुनिक काल का स्पष्टीकरण किया है, जो ऐतिहासिक आलोचना के अंतर्गत आती है। यहाँ डॉक्टर भगीरथ प्रसाद मिश्र के ग्रंथ हिंदी साहित्य उद्भव और विकास का जो मैंने उल्लेख किया तो यहाँ आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है या फिर आपको इस बात का नहीं ये होना चाहिए कि ये पुस्तक तो ये ग्रंथ तो हजारी प्रसाद द्विवेदी द्वारा लिखा गया था। डॉक्टर भगीरथ प्रसाद मिश्र ने भी हिंदी साहित्य उद्भव और विकास नाम से ग्रंथ की रचना की थी। आधुनिक युग में ऐतिहासिक आलोचना का पर्याप्त विकास हुआ है। आलोचना की इस पद्धति ने समीक्षा को एक नई दिशा दी है। अन्य प्रणालियों के आलोचक भी किसी न किसी रूप में ऐतिहासिक आलोचना का आधार ग्रहण करने लगे। हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथों की रचना इसी आलोचना पद्धति पर हुई है। मगर जिस प्रकार हर पद्धति की कुछ अपनी सीमाएँ हैं, इस आलोचना पद्धति में भी कई बार आलोचकों द्वारा युगीन परिस्थितियों के विश्लेषण को इतना अधिक विस्तार मिल जाता है कि कवि और उसकी कृतियाँ कहीं न कहीं उपेक्षित रह जाती हैं।